हेलो फ्रेंड वेलकम बेक वाइए यूटूब चैनल कलाकार्स कलाकारी फ्रेंड्स यह है एलाम डेजैनिस स्रीज का फिप्ट पार्ट जिसमें हम सीखेंगे की हम मैजिक बेंट टूम का यूज कैसे करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं करेंज बढ़ते हैं फोटोशॉप की और इससे जो पहला वाला पार्ट है उसे मैंने आपको बताया था कि हम लैसर टूल का योज कैसे करते हैं और अगर अभी तक आपने लास वीडियो नहीं देखा हैं तो आप उसे देख लीजिए क्योंकि उसे मैंने बहुत सारी चीज़े बतायी हुई है वीडियो को मिस मत करना कोई भी क्योंकि हर वीडियो में कुछ न कुछ चीज़े हैं और यह आपकी बहुत हैल्फुल रहेगा अगर आपको फोटोशॉप नहीं आता है बिल्कुल तो आप इसको शुरू से लेकि सारी सेरीस को देखिए आप तो आगे Met End Tool में जैसे ही смzenary करोग cage ओ अप इसके अंदर इसकी प्रॉपर्टी इस छेगी जैसे कि लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कि हर किसी की टूल्स में क्लिक करने के बाद इसकी प्रॉपर्टी इहां पे खुल जाती है इसके अंदर इसकी प्रॉपर्टीश खुल जा में इसकी मिनिंग क्या है कैसे से यूज करते हैं वो सब बताया हुआ है और हर रूल में इनका मतलब सेम ही रहता है चेंज नहीं होता है और यह सारी चीज़ सेलेक्शन का मोड रहता है जो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से काम करता है उसके बाद हम देखेंगे सेंपल एश के अंदर पॉंट सेंपल है और 3 by 3 5 by 5 एवरेज यह सारी चीज़े दे रिखिये फिर है तो दे रखाय है इसके अंदर इसके अंदर 32 भी लिखा हुआ इसका मतलब भी बतांगा मैं आपको और यह सारी चीज़े भी बताऊंगा तो सबसे पहले हम इसमें फोटो डरेक क करना है तो मैंजिक वैंट तूर करता यह फिर थोड़ा बहुत ज्यादा है घ्राइब करता तो तो अगर मैं इस ने करोंगा सकता लिए तो यह अगर यहां पर से कर desarroll क्योंकि यह कहीं ना कहीं इसàn Teas ko मैच कलर दिख रहा था यह लीए इसने कि kiedy बाकी अभी हम इसमें से क्लिक करोगे तो इस एरिया को स्लेक्ट कर लेगा फिर उसमें ये अरिया भी स्लेक्ट कर लिया क्योंकि ये डार्क के अंदर का एरिया है तो अभी आप देखो कि मैं स्लेक्ट कर रहा हूं तो जैसे इस एरिया को स्लेक्ट कर रहा हूं तो ये वारा ए एड होते रहेगा तो इस तरीके से स्लैक्ट कर रहा है बड अभी आपकर देखोगी कि इसमें यह चीज़े भी अंदर की सब्सक्राइब कर लिए इसके इन चीजों का भी दियां रखना होता है जिसे कि अगर इस की बात करें तो अगर 32 ते रख रहा है इसको अगर मैं तो इस तरीके से यह tolerance mode काम करता है और basically हमको इसी का use होता है mostly क्यूंकि हमें अगर selection करना होते टो हमें जगदा select area ना ले ले या फिर बहुत जड़ा area को select करे या फिर हमें ज़्यादा area select करना के तो इसी को आप कम ज़्यादा कर सकते हो अगर मैं इसको अगर मैं 90 कर देता हूं तो आप देखना अभी कि यह सारी चीज़ स्लेक्ट कर लेगा बहुत अब तक इसने यह बीच के पार्ट भी जो इसने हाउस वगड़ा इसने यह भी स्लेक्ट कर लिया है तो इसे हमें ध्यान रखना है इसका मतलब वहीं है कि कितना इरिय आपको बढ़ाना है अगर मैं इसको 10 करता हूं तो 10 इरिय से इसको यह स्लेक्ट करेगा उसके बाद हम आते हैं सैंपल साइज में इसके अंदर आप देखोगे कि काफी सारे इसमें सैंपल साइज दे रहे हैं जिसे 3x3 5x5 तो यह भी स्लेक का इरिया इसका different हो गया है इसने पूरा इरिया स्लेक्ट कर लिया मैं अगर इसको और बढ़ा देता हूं तो यह और स्लेक्शन को ले लेगा तो इस तरीके से काम करता है और यह भी सेम इसी तरीके से वाल करता है अगर जैसे कि जरूर रखा हुआ है मैंने और मैं इसको एंगर में तो इन दोनों को मोश्ली मजल्व विचे इसके इसा की यौ। करते हैं उसके बार्ड हम मैंने आपको लास वीडियो में बता हूँ आ उसके वीडियो बता हैं आप को अगर इसके नहीं देखा हुएं तो आप उसे देख सकते हो तो उसके बाद हमारा यह कांटुगेर्स है और उसके बाद हमारे सेंपल और यह दोनों के लिए मैं एक डिफरेंट वीडियो बनाऊँगा उसमें आप इसके बारे में अच्छे से सीख सकते हो और अभी इसको आप चेक इसको रहने दीजिए इसको उन्चेक मत करना और क्यों क्लिक करूंगा तो यह आटोमेटिक कर लेगा अब देखो कि इसने स्लेक्ट कर लिया का फिया है और बहुत अच्छा इस लेक्ट कर रख है थोड़ा बहुत डिफरेंट हम इसको मलब अभण हटा सकते चीजिजिए को कर सकते हैं अब जैसे कि हमने लास्ट टूल में क्या द ठीक है और यहां पर भी इसने यह एरिया स्लेक्षिन ज्यादा लिया है तो अब मुझे यहां पर यूझ कर सकते हैं वो कैसे करेंगे लेत्र आपको लेना है और इतना अध्य आपको बताया था कि हम एट स्लेक्षिन के लिए यहां जोग करते हैं तो इसको चुर्ट करेंगे तो यहां से हम Lessotool इस तरह के से यूज़ कर सकते हैं, वैसी हम यहां से भी इसको यूज़ कर सकते हैं, जैसे आपने पहले इस स्टार्ट कर लिया, उसके बाद आपने Add Selection कर लिया, तो Lessotool हमारा एक बहुत Best Tool रहता है, अब उसके बाद जैसे कि यहां पर हमें स्टार्ट करें इसको इसमें खिलिक करने के बाद अगर आप उसलेक्शन में तो हर एक तूल एक दूसरे के साथ यूज होके बहुत पावरफुल हो जाता है अगर आप सिंगल तूल को यूज करों किसी से कर सकते हैं कि Photoshop में यहीं चीजे हैं कि हमें तो आपको सब चीजों के आपको knowledge मिल जाएगी बट आपको वह सीखना बहुत जरूरी कि कैसे उनको आपस में आप यूज कर सकते हो क्योंकि जब तक आप उनको आपस में यूज करोगे तब तक एक अच्छी creativity या फिर एक तो उसको हमें बहुत बारिकिक से सीखना है और उसमें सोचना कि कैसे हम उसको दूसरे तूल के यूज कर सकते हैं तो इस तरीके से हम मैजिक में टूल का यूज करते हैं और उसके बाद हमारा select and mask है इसका मैं एक different video बनाऊंगा last में क्योंकि ये इसके अंदर काफी चीजे ह है और उसके बाद हम आते हैं क्युक स्लेक्शन टूल में तो आप नेम से इसको define कर सकते हो कि हमें कोई भी करना है बहुत जल्दी हमें स्लेक्सिन करना है तो इससे आप कर सकते हो एक्जांपल के लिए अगर मैं कुछ ब्राइट का अगर फोटो लेता हूं जैसे कि लाइक अगर मैं इस फोटो को लेता हूं हुए और मुझे यहोद करना है तो हम यहाँ यहाँ पर यूज कर भी सकते हैं यइन रहाँ करता जैसे कि अगर मैं nya करने के बाद हमें जैसे प्रिंटिंग मोड में अगर हम देखे जब प्रिंट ठोपे दिखाई देती हैं तो अच्छा ही लगता है क्योंकि ज्यादा अगर बड़ा प्रिंट है तो वहां पर क्या होगा कि एक छोटी छोटी जितना बढ़ा करोगे आप इसका सेटन आपका उतना बढ़े जैसे मैं यहां पर कर रहा हूं तो इसमें देखो कि आपके सेटन यह ले रखाए और इसने अच्छा सेटन इसमें काफी कर दिया है क्योंकि जो हमारा इमेज है यह मेंज है में इमेज के जो हमारे कलर से तो हम इस तरह सेलेक्षा सकते हैं और अगर आप देखोगे की यहां पर यह भी स्ख circuits चूट जोड़ गया है तो आप चाहो तो इस से भी कर सकते हो दूसरा शार आप पूस यह है कि आप आप लेसर टूल योज़ करके आप एट कर सकते हैं इस तरीकी सम्क्ट स्लेक्शन तूल का यूज़ कर सकते हैं और क्यों के अंदर भी काफी प्रॉपर्टीज है जिसमें पुछ चीजें मैं आपको बताऊँगा यह से कि यह तीन चीजें आहँ सब्गासे सच्पेश्ण कर लता हम कर लेदा हो यह इसके लिए यह सकततो है यह इन गल के लिए गें एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं अगर सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब कर लिया है आप देखोगे कि यह बहुत यूजफूल है तो मैं इसका भी वीडियो में आपको एक साथ बताऊंगा क्योंकि यह हमारे सब्सक्राइब करेंगे तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेस वीडियो में, तब तक के लिए गुडबाई, टेक केर आल